अलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है विएक मिसा टेग मिटेर्स हम लोग जिस कंपनी के उपडेट लेने वाले हैं जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड है करेंटी कैसा ट्रेट कर रहा है और इसी के उपडेट करेंगे काफी अच्छी रैली दिखाई दी है तो क्या है रैली के कारण वो हम लोग इस वीडियो में समझेंगे और कहां पर अभी एंट्री का मौका है हमारे टार्गेट कहां तक हिट हुए वो सब कुछ हम लोग अफडेट लेंगे इस सेयर पर तो काफी कौर्टर वन की नंबर भी अगर last time का भी discuss है तो काफी when-month हो चुके है last time discuss की हुए अब पूरा अफटेट ले लेंगे की रिवाइस कर लेंगे एक तरीके से के अभी कासी कर लेंगे जो चैनल पर ने हो चैनल सुब्राइब कर लें लें नोड़े सेम्बल जो पसके महा हुआ तक कि आने वाले निक्स्ट अपडेट आपसे मिसनाहो वीडियो को लाइक कर दें जिससे यह और लोगों को रिक्मेंड हो आप आप जॉइन भी कर सकते हैं यहापे मेंबर सी ले सकते हैं और काफी सारे बेनिफिट हैं वो भी आप यहाँ से जान सकते हैं देखिए डेस जब हम लोग कंपनी को फर्स्ट टाइम डिसकस किये थे तो 97 रुपीज 50 पैसी के अराउंड यह जिंदल स्टेनलेस लिम्टेड ट्रेड कर रहा था काफी अच्छी रैली थी उस टाइम पर भी फिर हमने इसको जब हमारा टार्येट हीट हुआ तो 145 के आसपास था सेयर का प्राइस और उसके बाद अभी जो है 150 रुपीज थक पहुच रखा है काफी डिपाई थी तो अच्छा खासा रैली वहां से दिया है और बहुत सारी कंपनियां जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा था कि कल ही बता रहा था कि जो गिरावट है देखिए रिकव करना पड़ेगा बाकी देखिए बैंक और वरोडा भी वहां पर एक तरीके से स्टीन करने की कोशिश कर रहा है जो गिरावट थी दो तीन दिन की वहां वहां पर सारे सेयर लगभग देखिए डॉक्टर रेडरी इस भी कल बोल रहा था हम आप लोगों को गेल भी हो गया का अज सुबही मैंने आपको बता दिया था चलिए अच्छा है कम से कम यह रिवर्स लिया क्योंकि और वरना फिसलने के चांसे बन रहे थे पर हाँ उमीद थी कि रिवर्स ले लेगा 150 के राउंड 148 के राउंड वाई की कॉल भी बताया था था मैंने आप लोगों को इसी तर पर आज डिसकस करने वाले हैं तो 150 रुपी के राउंड रेट कर रहा है 17% की रेली दिखाया बहुत तगड़ा नॉन एनरजी मिनरत से आजाता है श्टील की कमपनी है देखिया श्टील के जितनी भी स्टील सेक्टर की जितनी भी कमपनी आए ट्रेट सारी की सारी बहुत ज इंक्रीस कर दिये और फिर काफी टाइम बीच में जो था कि एकदम सप्लाई बंद की प्रोडेक्शन बंद थी तो उसके वज़े से जो अचानक से डिमांड बढ़ी है उसके उन्होंने अपने प्राइस भी काफी तगड़े इंक्रीस कर लिये हैं नॉम्बर 17 को आएंगे इसके नेक्ट नंबर अर्निंग पर सेयर देखे 17.3 हो रहा है मार्केट केटल 62.78 बिलियन की है टिप्डेंट यहां पर मैंसन नहीं प्राइजन रेशियो 7.6 आ जाता है इस हिसाब से इसकी करेंट कंडिशन चल रही है टिएस यह देखे जो डिप आई थी डारेक्ट एक ही बाउंस के साथ रिकवर हो गई तो इसलिए मैं कहता हूं कि आपको जो कंपनिया अच्छी है टिएस जिनकी कंडिशन अच्छी है वो कितना भी डाउन आ जाए वो देख अच्छी है तो समझते हैं कहां पर आई करना है बागी इसकी कंडिशन अम लोगोंने अल्रेडी समझ रखा है पानेसल पर बस एक पुछ कर डेट लेते हैं तो मार्केट कैप्टल आ जाती है 6278 करोन इंडियर रुपीज में बुक वैलू है 65.80 पैसे तो बुक वैलू से अ कितना प्लेस कर रखा है 68.1% का अभी मैं आपको बताता हूं यह देखिए जो आपको मैं कह रहा था पिछले बारे महिने में जो प्राफिट ग्रोथ है कंपनी की 1000% से भी जादा ग्रोथ है इस इसाब से आप एक अंदाजा लगाई कि कितनी ज्यादा स्टील की कंपनियों क इस बार मुनाफ़ा जो है बहुत ज्यादा बढ़ा है कंपनी की सेल भी 34.2% की ग्रोथ है अल टाइम हाई प्राइस जो गया है कंपनी का 168 रुपीज तक गया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यही इसका हाई भी था रिटन आउन एसिट 3.32 आ जाता है और इस बार के नंबर जो है मलब मार्च वाले से 4.7% की उसमें भी ग्रोथ है आपको मैं यह चीज जो बताना था वो बता जूँ कि यह देखिए 86.64% जो होल्डिंग्स है वो प्लेस कर रखा है अब देखिए लोन लेना कोई बुरी बात नहीं है पर उससे अगर कंपनी को फाइदा होता लोन से अच्छा नहीं हो पाता, खाटे में रहती है फिर भी तो नुक्सान हो जाता है तो पर यह दो पहलू है यह लौंगटम बेसेशिस पर ही पता लगते हैं फिलाल तो कंपनी अच्छा कर रही है तो हम लोग अच्छा मान के इसको चलते हैं अगले कॉड़र के नतीजे बाकी कंपनी को लगातार प्रॉफिट हो रहा है पर डिविडेंट नहीं दे रही है तो अभी खुदी लोन से जूज रही है तो कहां डिविडेंट देगी आप समझ सकते हैं तो इस हिसाब से इसकी कंडिशन है पर अपने आपको मजबूत करने में कंपनी लगी हुई है आप इसका ट्रेंट भी देख सकते हैं पॉजटिव है काफी अच्छी मूमेंट के साथ बाकी सारी कंपनी आम लोगा ने लगबग इसमें डिसकस कर रखा है सेल भी आज अच्छा मूमेंट दिखाया तो उस हिसाब से इसमें कंडिशन है अब चार्ट पर बात करते हैं कहां पर क्या एंट्री ले सकते हैं क्या टार्गेट आ सकते हैं वो सब समझते हैं तो देखिए ट्रेस इस पर जो सपोर्ड मिल रहा है 121 रुपी 65 पैसे पर मिल रहा है और आप इसके आराउंड से मतलब इसके जितना ज्यादा क्लोज हैं आप उससे बाई कर सकते हैं यहां से लेकर आपको जो बाई की कॉल बन रही है वो 130 रुपीज तक बिख रही है क्योंकि अभी देखिए यह जैस्ट वन बॉनस में वन रैली में इतना हाई गया है तो थोड़ा बहुत अगर यह करेक्ट होता है तो आपको एक डिप के साथ इसमें एंट्री अगर आपको ले नहीं है तो आप ले सकते हैं और जो आगमी टार्गेट होंगे देखिए 168 मेंसन है इसको हम लोग यह है यह टार्गेट ठीक है तो नेश्ट टार्गेट जो है 165 रुपीस का है आगमी और उसके बाद जब यह कंपलीट होगा तो हम लोग इससे अब अब के टार्गेट जो है 185 रुपीस तक का फिर उसके बाद 200 प्लस का टार्गेट आप इसमें लेके चल सकते हैं कंपनी के नंबर ट्रेल्स अच्छे थे इसलिए इसमें आपको ग्रोथ दिख रही है यह देखिए आपको मैं बता हूँ इसमें जो सेल है वो भी बैतर था फिर ऑपरेटिक से प्रॉफिट भी 601 करोन का हुआ आप देख सकते हैं पहले एक बार भी यहां पे जितने भी मार सितंबर 2018 से नंबर है इतना बैतर किसी में नहीं हुआ था और इसी तरीके से नेट प्रॉफिट में भी बहुत अच्छा यह कौटर बीता है अभी पिछला 303 करोन का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है प्रॉफिट लॉस बुक पर भी अगर चेक कर लें तो मार्च 2017 से कंपनी प्रॉफिट में है और लगातार प्रॉफिट के जो नंबर है वो बढ़ रहे हैं आप देखिए यहां पर कोई कोई इयर इसका खराब गया है जैसे मार्च 2017 हो गया 20 भी हो गया मार्च 21 जिसमें लॉग डाउन और बाकी सारी चीजे थी वहां पर भी कंपनी ने 419 करोन का प प्रॉफिट के पास है जिसमें से 86 इनो ने प्लेस कर रखा है बाकी एफई की होल्डिंग आ जाती है फई ने अपनी होल्डिंग इंग्रीज किया है इस पॉप्लिक की 11.11 है तो इसी साब से ठीक ठाक होल्डिंग सेर पेटन नजर आते हैं और आपको मैंने टार्गेट बत अगर यह रैली कंट्यूनिव रखता है तो 165 रुपीज वाला जो टार्गेट है वो इसी वीक आ सकता है फिलाल यही था इस सेर के उपर अपडेट थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो मिलते है आपको नेक्स कंपनी क साथ नेक्स वीडियो में